नमस्कर दोस्तों ऐसे हैं लोग आज मैं आपको बताने वाला हूँ नियूमरलोजिक के बारे में नियूमरलोजिक हम सभी बेसिक जानते हैं कि बर्थ डेट या फिर बर्थ का पूरा जो डेट है वो मिला कर ये बनता है तो इसमें हम देखेंगे वन बाइवन मैं एक एक वीडियो बनाऊंगा एक नमबर के लिए कि एक से लेकर नौ तक ति हर एक नमबर के लिए उनका लखी नमबर कैसे निकालना है उनका लखी मोबाइल नमबर कैसे देखेंगे उनका लखी घर नमबर कैसे देखेंगे उनका ल हर एक को possible नहीं होता है कि choice number ले ले वो बहुत costly होते है तो आपको जो number मिला है उसको आप आपके favorable कैसे बना सकते हो यह सभी methods हम आज इस वीडियो में देखने वाले है दोस्तो अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है अगर आपको कुछ problems है यह सभी बताया है तो हम एक एक number एक एक वीडियो में ले रहे है अब तक हमने 6 number तक सभी numbers का देखा है कि उनको कैसे favorable बना सकते है अगर आपके पास में वो number नहीं है तो उसको हम कैसे change कर सकते है यह सभी देखा है आज जो number देखने वाले है वो है number 7 7 number numerology के जो उसके properties है या फिर उसको कैसे match कर सकते है यह सभी हम देखने वाले है number 7 के लिए इसमें 3 method होते हैं दोस्तों मुख्य रूप से यह 3 method जो है यह आपके lucky number निकालने के लिए use किये जाते है सबसे पहला जो है उसको मूलांक कहते है यह मूलांक निकालने का method यह है कि किसी व्यक्ति की जन्मतिति को अगर आप जोड़ोगे और उसको जोडने से जो अंक प्राप्त होता है उसको मूलांक कहते है for example मैंने यहाँ पर आपको दिखाया है किसी की जन्मतिति है 21 अगर इसको हम जोड़ते है 2 प्लस 1 2 में एक को मिलाते है तो आएगा 3 और यह 3 जो है इस व्यक्ति का मूलांक हो गया जिसका जन्म 21 तारिक को हुआ है यानि जिस तारिक पर आपका जन्म हुआ है वो दो दिजिट है तो उसको आपको मिलाना है जो अंक मिलेगा वो मूलांक रहेगा और वो आपका एक लखी नंबर होगा तो और एक एक जन्म देखते है 19 का अगर आपका जन्म है 19 तारिक का तो आप 1 प्लस 9 एक में 9 मिलाओ 10 आएगा 10 में आपको एक में 0 मिलाओगे तो कुछ भी ने 1 ही रहेगा तो उस व्यक्ति का मूलांक रहेगा 1 तो इस प्रकार से निकलते है मूलांक दूसरा मेथड है दोस्तो भाग्यांक किसी भी व्यक्ति की जन्मति थी माह और वर्ष को जोडने से जो अंक प्राप्त होता है उसे उस व्यक्ति का भाग्यां कहते है जैसे यह दि किसी व्यक्ति की जन्मति थी 21,2,1984 है तो उस व्यक्ति का भाग्यां कैसे निकलोगे तो जैसा मैंने यहाँ पर दिखाया है स्क्रीन में कि आपको सभी अंक जो है उनको मिलाना है यहाँ पर मैंने 0 भी लिखा है तक कि confusion नहों कोई अगर देख रहा है मिला रहा है थी थी तो 2 प्लस 1 प्लस 0 प्लस 2 प्लस 1 9 1 प्लस 9 प्लस 8 प्लस 4 यह पूरी अंख मिला कर हमें मिलेगा 27 अभी 27 तो 2 डिजित नंबर है लेकिन निमरोलोजी में सिर्फ एक से 9 तक के अंख ही हम देखते है तो आपको 27 को फिर से एक सिंगल डिजित नंबर बनाना है तो यह सब 2 और 7 हम मिलाएंगे तो यह अंख मिलेगा हमें 9 इस फ्रकार से आपको मिलेगा आपका भाग्यांक आपकी जन्मतिती माह और वर्ष को जोड़कर आपको मिलेगा भाग्यांक तो जो ये वेक्ति है इस जन्मतिती वाले उसका भाग्यांक रहेगा नौ तीसरे मेठड है दोस्तो नामांक किसी व्यक्ति के नान से जुड़े अक्षरों को जोड़ने के बाद जो अंक प्राप्त होता है उसको नामांक कहते है ये नामांक जो है दोस्तों इसके और दीम मेथड है अभी हम इस वीडियो में नामांक नहीं देखने वाले हैं क्योंकि आपका favorable number निकालने के लिए आपका मूलांक और भाग्यांक मेंली ये दो number C हमको लगने वाले हैं तो अभी हम नामांक के लिए नहीं देखने वाले हैं तो ये first row method आपको द्यानने रखना है इस वीडियो में आज हम देखेंगे भागेश अली यानि लखी नंबर क्या है उस नंबर की विशेष्टा क्या है जो भी नंबर है हर एक नंबर के एक ग्रह का प्रभाव रहता है तो उस ग्रह के प्रभाव की वज़े से उस number के कुछ basic properties उस person में होते हैं तो वो क्या है ये भी हम देखेंगे उस number के साथ में compatible number कौसे है क्योंकि आपको आपका lucky number निकालने के लिए ये सभी देखना पड़ेगा आपका compatible number, easy to match number दोस्तों ये यहाँ पर देखने के लिए आपको चीजे लग रही है लेकिन अगर आप ये वीडियो end तक देखोगे तो आप easily आपका lucky number calculate कर पाओगे number के साथ में easy to match number number के साथ में neutral number कौसे है, enemy numbers कौसे है और finally हम देखेंगे कि आपका lucky mobile number आप कैसे calculate करोगे या फिर lucky car number या lucky house number अगर ये तीनों चीजे आपकी permanent है तो वो इस number को हम कैसे modify करेंगे ये भी method मैं आपको बताने वाला हूँ क्योंकि घर change करना, car change करना सिर्फ number के लिए ये इतना easy नहीं है तो उसके भी methods होते है और वो change करके हम अपने lucky number का energies उन existing चीजों से ले सकते है दोस्तो अगर आपने अभी तक मेरा चनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो पुर्पया इसको subscribe किजिएगा ये एक table है दोस्तो जिसमें सभी numbers का मैंने आपको दिखाया है कि कोई से number का कौँ सा ग्रह है ये जब हम individual number देखेंगे तो उसके बारे में तो मैं बताऊंगा ये एक overall table आपको दिया है ये end baby मैंने दिखाया है क्योंकि इसमें देखके हमको देखना है कि जो हमारे compatible number है उनसे friendly number कौँ से है उनके easy to match numbers कौँ से है इसके लिए हमें ये table लगने वाला है 7 number जो है ये नेप्चुन ग्रह के प्रभाव में आता है अभी 7 number उन व्यक्ति का मूलांक होता है जिनका birth 7,16 या 25 इन dates पर हुआ है अगर इस date पे आपका जन्म हुआ है आपके birth date का जो total है वो sum अगर 7 आता है तो मूलांक 7 है और इनके friendly number कुछ होते है easy to match number होते है लेकिन दोस्तों अगर आपका existing गाड़ी का number है mobile का number है या घर का number है ये आप change नहीं कर सकते हैं तो इसको हम कैसा अपने favorable बना सकते है इसके कुछ method है तो अभी अगर हम देखते है 7 number के लिए friendly number है 1,2 और 7 इनका easy to match है 4 number, neutral number है 5 और इनका enemy number है 3,6,8 और 9 अगर इन में से आप अगर enemy number यूज कर रहे है और वो number समझे आपका mobile number है आप change नहीं कर सकते हैं बहुत लोगों के पास में वो number आप दे चुके हैं तो उसको हम कैसे अपने favorable बना सकते हैं यह सबी चीजें आगे मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ number 7 के बारे में तो number 7 का हम देखते है numerology कैसे हम use कर सकते हैं अपने favorable जैसा मैंने पहले बताया है कि आपका मूलंक कैसे निकालना है क्योंके दो lucky number होते हैं आपके एक आपका मूलंक एक भाग्यंक मैंने जस्ट पर इंफरमेशन यहाँ पर आपको जस्ट एक पर दिखाया फिर से calculate your birth number आपका birth date आपको मिलाना है जो मिलेगा वो आपका first lucky number है इसके बाद में calculate life path यानि के आपका पूरा जन्मतिती माह और वर्ष आपको मिलाकर जो number मिलेगा वो आपका दूसरा favorable number यानि के दो lucky numbers आपको मिल चुके हैं तो अभी आगे हमें क्या करना है आपको आपका lucky, mobile number, car number और घर number कैसे select करना है अभी आपको जैसे example में दिखाया है आपका date of birth मालुम है उसका single digit number यानि के मूलांक आपको मालुम है और भाग्यांक आपको मालुम है तो सबसे पहले जो मैंने दिया है check date of birth, friendly, easy to match and neutral number ये तीनों numbers आपको देखना है और इन से यानि के सबसे पहले जो friendly number है उन में से कोई मिलता जुलता number, no number के यानि के भाग्यांक के जो लाइफ पा जो friendly number है उसमें है क्या? या easy to match में या neutral में वो number enemy number में नहीं होना चाहिए इतना आपको ध्यान में रखना है यानि के आपको इन दोनों में मिला कर एक ऐसा number निटालना है जो की mostly friendly या easy to match में रहेगा तो वो आपको बहुत favorable रहेगा इसलिए मैंने जो पहले एक चार्ट दिया था पूरे ग्रह का वो चार्ट आपको काम में आएगा वो चार्ट में last में भी दिखाने वाला हूं तो उसमें देखकर आप यह एक number निकाल सकते हों जैसा मैंने नीचे लिखा है कि which number is common between date of birth and life path select that is a lucky number तो यह select करने के बाद में आपको यह enemy में नहीं होना चाहिए इतना धहम में रखना है अभी आपको पता चला कि आपका number क्या है और वो जो number है आपको 3 number है for example आपको 3 number बहुत लगी है तो अभी कैसा करोगी कि आपका existing mobile number 4 है तो उसको edit करने का method यह है दोस्तों अभी 4 में हम कितने मिलाएंगे तो हमको 3 आएगा तो easy है it's 8, 8 और 4 हम मिलाते हैं तो 12 आएगा 12 में 1 और 2 फिर से हम मिलाते हैं तो 3 number मिलेगा तो इस प्रकार से हम 8 number अगर मिलाते हैं चार में तो हमें 3 number हो सकता है अब यह 8 number जो है दोस्तों इस 8 number का करना क्या है आपको यह 8 number जो है किसी speaker में लिखकर आपके mobile के पीछे cover में आप रख सकते हैं या फिर mobile के cover के अंदर आप यह 8 number लिख सकते हैं लेकिन आपको एक चीज strictly धहन में रखना है, इसको as a wallpaper आपको use नहीं करना है, जैसे आपका SIM card hidden है पीछे mobile के body में, वैसे ही आपको इस number को भी वही पर किदर तो भी लिखना है, यह आपको धहन में रखना है, इस प्रकार से आप modify कर सकते हो आपका existing mobile number, आपका car number, car number change करना possible न नहीं होता है, तो उसको हम कैसे change करें, existing mobile number है, existing आपका car number जो है, समझेए 4 है और आपको उसको change करके 3 करना है, उसका total या फिर वो number 3 चाहिए, तो कैसा करोगे, तो जैसा पहले मैंने बताया, 8 आप अगर मिला होगे 4 में, तो 12 आएगा, 1 प्लस 2, 3, आपको 3 नमबर मिल तो आपको रखना है, कार में ही किदर तो भी, यह ध्यान में रखना है, आप आपके car में यह art number sticker, या फिर metal का art number आप आपके car के अंदर किदर भी रख सकते हैं, इसको साथ में लेकर आपको गुमना नहीं है, कार में ही रखना है, आपका जो existing house number है, उसको आप कैसे change करोगे existing house number change करना, इतना easy नहीं होता है, कि हमने number जो चाहिए वो ले लिया, या फिर यह number का घर हमें चाहिए rent से, तो यह इतना possible नहीं होता है डूनना, तो इसकी वज़े से अगर change करना है, तो आपको, अगर आपका existing 4 है, उसको 3 करना है, तो उसमें 8 मिलाना पड़ेगा, दोस्तो लिए मैंने same numbers लिए है, तो 8 नमबर आपको क्या करना है, तो आपके दरवाजे के पीछे, आपको यह 8 नमबर लिखना है, या फिर sticker आप लगा सकते हो, दरवाजे के पीछे, मतलब घर के अंदर के साइड में, ना कि बाहर के साइड में, आपको यह sticker लगाना है, घर के नमबर है, तो alphabetically भी कुछ numbers numerology में मिलते है, तो इसको कैसे calculate करना है, इसका भी एक वीडियो मेंने बनाया है, उसका link में description में दे दूँगा, क्योंकि उतना फिर से बड़ा चक्र यहां पे explain करना possible नहीं है, यह वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो आप घर के लिए, ज उन्हें उस alphabet के लिए कौन सा value लेना चाहिए, तो इस प्रकार से आप change कर सकते हैं घर का number, अभी हमने देखा दोस्तों कि आपको आपका लखी जो number है, यानि कि मूलंक और भाग्यांक इन दोनों के उपर से आपको आपका लखी number कैसे निकालना है, और वो लखी number कैसे निका दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो कुरुपया इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, इस चैनल में जाकर जो वास्तु का प्लेलिस्ट है, उसको ज़रूर एक बार विजिट कीजिए, आपके काम के बहुत सारी चीज़े आपको उस में मिलेगी, धन्यवाद